नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी चैनल Stocks News by RB में। TATA POWER, देखिए दो बड़ी खबरें आई हैं। एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से बड़ी अनाउंसमेंट हुई है, दूसरा इनके सीईओ ने बड़ी अनाउंसमेंट की है, वो भी डिस्कस करेंगे इसी वीडियो के अंदर। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब वाला बटन और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तीसरा ये भी डिस्कस करेंगे कि मार्केट में इतनी वॉलेटिलिटी है पर ये स्टॉक फिर भी देखिए होल्ड करे हुआ है, अभी भी होल्ड करे हुआ है। पिछले पाँच छः दिन की बात करें और वॉलेटिलिटी आने वाले एक महीने तक रह सकती है, पंद्रह दिन से एक महीने तक वॉलेटिलिटी रह सकती है, ये ध्यान रखिएगा। क्यों रह सकती है? देखिए यूएस में डेंजर आ रहा है, वहाँ रेट हाइक की बातें चल रही हैं, तो उससे प्रॉब्लम क्रिएट होगी। सबसे पहले सीईओ की बात पे जाते हैं। वो कह रहे हैं कि हम हर साल दो से ढाई गीगावाट की कैपेसिटी ऐड करेंगे सिर्फ रिन्यूएबल के अंदर। तो दो से ढाई गीगावाट हाइड्रो हाइब्रिड प्रोजेक्ट की बातें करें। देखिए सोलर से भी काम नहीं चलेगा, आपको विंड भी चाहिए, आपको हाइड्रो प्रोजेक्ट्स भी चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। एक सोलर से काम नहीं चलेगा, इसलिए वो हाइब्रिड प्रोजेक्ट्स की तरफ भी जा रहे हैं। ये नहीं है बस कोल को छोड़ के बाकी सारे प्रोजेक्ट्स पे जा रहे हैं, बट कोयल के पुराने प्रोजेक्ट उनके चलते रहेंगे। ये देखिए कैपेसिटी इनकी डबल हो जाएगी पांच साल के अंदर, ये बहुत बड़ी बात है। दूसरा, सेंट्रल ने मीटिंग होल्ड की आज और उन्होंने कहा कि जितने भी कोल प्लांट्स हैं वो फुल कैपेसिटी पे आज चलने चाहिए आज से अभी से, क्योंकि देखिए पावर की डिमांड हर साल दस परसेंट से ज़्यादा बढ़ती जा रही है और ये डिमांड अगर बढ़ती रही तो किसी को तो कंप्लीट करना होगा और इसको कंप्लीट करने वाली यही कंपनी है। और कोयल की डिमांड अगर बढ़ेगी तो इंडोनेशिया में इनकी माइन है, प्रॉफिट जहां एक हज़ार करोड़ है वो दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार करोड़ भी आने वाले गर्मी वाले सीजन में, मतलब सेकंड क्वार्टर जो इस साल का होगा उसमें हो सकता है। तो ये एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। देखिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, पर ये ध्यान रखिए अच्छा स्टॉक है। मार्केट में अगर आपको होल्ड छोटे टर्म वाले हैं तो दो सौ पाँच पे स्टॉप लॉस बना के रखिएगा, क्योंकि उससे नीचे भी जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। पर लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है, तो स्टडी करना तो बनता है, एटलीस्ट स्टडी जरूर कीजिए। और वीडियो पे अभी तक देखिए वीडियो तो प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।